अगर आप फ़ोन से किसी भी डिवाइस में ब्लूटूथ कनेक्ट करते हो तो वह कनेक्ट तो हो जाता है और उस डिवाइस में से साउंड भी आती है, पर उसके साथ साथ आपके फ़ोन में भी साउंड आने लग जाती है। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हो, कैसे ठीक कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। तो मैं मेरे फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेता हूँ। आप सेटिंग्स को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऐप्स का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कई तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे, पर आपको मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आने के बाद आपको कई तरह की एप्लीकेशन दिखाई दे रही होगी, पर आपको ब्लूटूथ ढूंढ लेना है। तो मैं यहाँ से ब्लूटूथ ढूंढ लेता हूँ, कहाँ पर है ब्लूटूथ आप देख सकते हो। इसे आप सर्च भी कर सकते हो सर्च बार में जाकर। तो मुझे यहाँ पर ब्लूटूथ मिल चुका है, तो मैं ब्लूटूथ पर क्लिक करता हूँ। आप ब्लूटूथ पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको क्लियर डाटा करना है ब्लूटूथ का। तो मैं क्लियर ऑल डाटा कर देता हूँ। आप दोस्तों क्लियर ऑल डाटा करने के बाद अब आपको अगली प्रोसेस क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। नीचे की तरफ आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर क्लियर डिफ़ॉल्ट्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आपको यहाँ पर दो से तीन बार क्लिक कर देना है और इतना करने के बाद आपको अपने सेटिंग्स में से बाहर निकलना है और आपके फ़ोन को एक बार रीबूट कर देना है। बस इतना ही करना है, आपकी यह प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं हमारे किसी अगली वीडियो के साथ वापस। चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना।